A hospital has 16 isolation rooms. एक अस्पताल में 16 isolation rooms हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं। Each room has a patients with different illness. प्रत्येक कमरे में अलग अलग बीमारी के मरीज हैं। Patient in room 13 recovers and wants to say goodbye to each patient. Room 13 का पेशेंट ठीक हो जाता है और वो प्रत्येक पेशेंट को गुड बाय कहना चाहता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। He can only visit each patient once. वो केवल प्रत्येक पेशेंट को एक बार देख सकता है। If he visits a patient twice, he becomes ill again. यदि वो किसी पेशेंट से दो बार मिलता है तो वो फिर से बीमार हो जाता है। आप देख पा रहे हैं वो फिर से बीमार हो गया है। How does he do this and exit from room 4? वो ऐसा कैसे करता है और रूम 4 से बाहर निकलता है? Can you solve this puzzle? क्या आप इस पजल को सॉल्व कर सकते हैं? Pause the video, take your time and solve the puzzle. क्या आपने सॉल्व कर लिया? यदि नहीं किया है तो चलिए मिलकर सॉल्व करते हैं इस पजल को। यदि हम लोग इस रास्ते को फॉलो करते हैं, पहले रूम 14, 15, 16, 12, 11, 10, 9, 5, 1, 2, 6, 7, 3 और रूम 4 से होते हुए बाहर निकलते हैं तो रूम नंबर 8 के पेशेंट को गुड बाय नहीं बोल पाएगा। एक पॉसिबल वे यह भी है, लेकिन इसमें रूम 3 के पेशेंट को गुड बाय नहीं कह पाया। एक पॉसिबल वे यह भी है, लेकिन इसमें रूम 3 के पेशेंट को गुड बाय नहीं कह पाया। यह भी एक रास्ता संभव है, लेकिन इसमें रूम 16 के पेशेंट को गुड बाय नहीं कह पाएंगे। अन्य वेज भी पॉसिबल हैं, लेकिन हर कंडीशन में एक पेशेंट छूट ही जाता है गुड बाय कहने के लिए। हम लोग कर क्या रहे हैं? रूम 13 से स्टार्ट कर रहे हैं। प्रत्येक कमरे में एक बार जरूर जा रहे हैं। रूम 4 से एग्जिट हो रहे हैं। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, वो प्रत्येक पेशेंट को एक बार देख सकता है। यदि वो एक से अधिक बार किसी रोगी से मिलता है तो वो फिर से बीमार हो जाता है। Let's start. सबसे पहले वो रूम 9 के पेशेंट के पास जाएगा, फिर उसी रूम से वापस अपने रूम में आ जाएगा। हम ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि रूम 13 का पेशेंट अब ठीक हो चुका है, वहाँ कोई पेशेंट ही नहीं है तो बीमार कैसे होगा। यही मेन logic था इस क्वेश्चन का। अब ठीक हुआ पेशेंट रूम 14, 10, 11, 15, 16, 12, 8, 7, 6, 5, 1, 2, 3 और रूम 4 के पेशेंट को गुड बाय बोलते हुए एग्जिट हो जाएगा।
आप इस तरह से भी इसे सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले वो रूम 14 के पेशेंट के पास जाएगा, फिर उसी रूम से वापस अपने रूम में आ जाएगा। अब रूम 9, 10, 11, 15, 16, 12, 8, 7, 6, 5, 1, 2, 3 और रूम 4 के पेशेंट को गुड बाय बोलते हुए एग्जिट हो जाएगा। Thanks for watching this video. So guys, please like or dislike this video by commenting proper reason so that I can rectify it to make it better. See you in the next video.